दोस्तों नमस्कार मेरे योट्योब चैनल विवाज वर्ल्ड में सागत है मेरे कीचन में सागत है आज मैं आप लोगों के साथ एक नया रेस्पी शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों यहाँ पर हम 200 गराम चिकन ले लिए हैं बॉनलेस चिकन इसको हम छोटे छोटे टुकड़े में कर लेंगे दोस्तों आज में बनाने जा रही हूँ थोड़ी सी अलग हटके चिकन स्नेक्स की रेस्पी आज मैं बनाओंगी चिकन बटर फ्लाय रेस्पी दोस्तो इसको बनाना बहुत ही आसान है और चायके में बहुत मज़ेदार बनने वाला है यह दोस्तो हम यहाँ पर छिर लिए हैं आलू को दोस्तो स्लाइस बनाते वक्त मुझे यह ध्यान रखना है कि ऐसे मूड़ जाए ज्यादा मोटे रहेंगे तो मूड़ेगा ने और पतले भी होगा तो टूट जाएगा इसलिए मेडियम करना है मुझे अजिए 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 हम यहां पर 200 ग्राम चीकन लिए और दो मिडियम लंबे टाइप जो थोड़ा सा लंबा हो उस टाइप का आलू लिए मीडियम हो पर थोड़े लंबे टाइप में हो चिकन ले लिए आधा टी स्पून अधरक लाशन का पेस्ट वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्ची ये लाल मिर्ची है कुटी हुई वन फोर्थ टी स्पून अमचूर पाउडर अगर जदी आपके पास लेमन हो तो लेमन दे दीजिए वेनेगर हो तो वेनेगर दे सकते हैं मेरे पास लेमन नहीं था इसलिए हम यहाँ पे दिये अमचूर पाउडर अगर जदी लेमन हो तो सबसे अच्छी बात है यह आधा हाफ टी स्पून कस्मिरी लाल मिर्च कलर के लिए दोस्तों अगर जदी आपको कलर पसंद हो तो आप फूट कलर भी डाल सकते हैं कलर अच्छा आएगा हम फूट कलर यहाँ पे नहीं दे रहे हैं फूट कलर हम इसकिप कर रहे हैं फूट कलर ऑप्सनल है आपकी मर्जी है तो आप दे सकते हैं यह हाफ टी स्पून है जीरा और सौफ का भुना हुआ पाउडर एक चमच दही दोस्तो एक टी स्पून कॉर्ण फ्लार दोस्तो वन टी स्पून सोया सॉस हाफ टी स्पून हल्दी आपके अपने श्वाद के अनुशार नमक दोस्तो हम जितने मसाले डाले हैं अगर जदी आपको ज़्यादा इस पैसी चाहिए तो थोड़ा मिर्ची और भी डाल सकते हैं कम इस पैसी चाहिए तो आप अपने ही साफ से इस पैसी बना सकते हैं अब सब को मिक्स करेंगे हम यहां पे कुटी हुई लाल मिर्ची डाले हैं ताकि चिल्डी फ्लेक्स का वो भी आ जाए अच्छे से इसमें दोस्तो अब यहां पे सभी मसाले हम मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ तो सारे मसाले मिक्स हो गए हैं अब हम इसको फ्रीज में रख देंगे आधे गंटे के लिए क्योंकि गर्मी बहुत है बाहर नहीं रखेंगे हम इसको फ्रीज में रख देंगे आधे गंटे के लिए दोस्तों सुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है हमारी चैनल को सस्क्राइब कर दें और हाँ दोस्तों बराबर में बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस जरूर कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे अब इसको हम फ्रीज में दख देंगे आधे घंटे के लिए दोस्तों हमें मोटा ज़ादा नहीं करना है पतला भी ज़ादा नहीं करना है ताकि हमारे आलू ऐसे बैंड हो जाए हमें इतना करना है हमें इसके लिए चाहिए तूथ पीक एक बतन में हम यहां पर दो टेव़ल स्पून काणफ्लॉर ले लेंगे हम दो टेवलि स्पून भरके हम काणफ्लॉर लेंगे तीन टेवल स्पून हम यहां पर पानी डालेंगे अब इसको हम मिक्स कर देंगे पिक ले लिए हैं और आलू भी ले लिए अब ले के आते हैं फ्रिज से ले के आते हैं चिकन आधा गंटा हो गया है चिकन को फ्रेज में रखे हुए हम चिकन को ले के आ गए आप जो है दोस्तो हम यहाँ पर इसको यहाँ पर ऐसे करेंगे और एक पीसे से उठा के हम इसके बीच में रखेंगे और इसे तुथ पिक लेके ऐसे चिकन को होल करते हुए हम इसके वहाँ तक चाहेंगे एक तूथ पिक लेंगे और ऐसे दोनों को मिलाते हुए चिकन के बीच से लेके जाएंगे तूथ पिक को ऐसे होल्ड हो जाएगा इसमें पहले एक बार डिप कर लेंगे उसके बाद यहां से एक पीस उठाएंगे और इस पे रखेंगे और इसको यहां से फोल्ड करके एक तूथ पिक लेके दोनों को टच करते हुए और चिकन के बीच से होते हुए इसको हम ऐसे करते हैं ऐसे ही हम सभी को मुझे सभी को करके एक बार हम रख लेते हैं दोस्तो यह चिकन बटरफ्लाय बनने के लिए बिलकुल रेडी है अब बनके तयार हो चुका है अब हम यहां पे तेल गरम कर लेते हैं तेल में लो मीडियम उडैस पर पकाना नहीं है जो बारा से शोदर मिलट लगेगा पत्मे में दोस्तो अब बनके तयार हो चुका है अब हम निकाल लेते हैं इसको देखे कितना सुन्दर क्रिस्पी क्रिस्पी लग रहा है देखके ऊपर से क्रिस्पी और चिकन अंदर सी जूसी अब इसको हम सर्व करेंगे दोस्तो देखे दोस्तो तैसा लग रहा है तेस्टी तेस्टी अभी एक यहां फ्टाइ हो रहा है और यह भी होने वाला है अब इसको भी निकालेंगे दोस्तो अब बनके तयार हो चुका है अब हम निकाल लेते हैं इसको देखे कितना सुन्दर क्रिस्पी क्रिस्पी लग रहा है देखके उपर से क्रिस्पी और चिकन अंदर से जूसी अब इसको हम सर्व करेंगे दोस्तो दोस्तो देखने में जितना सुन्दर लग रहा है उससे ज्यादा टेस्टी ये खाने में लगेगा और जटपट बनने वाला रेस्पी है दोस्तो इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है कैसा लगा बेटा स्वादिश्ट तो कितना अच्छा सा ये पप चुका है दोस्तो देखने में जितना सुन्दर लग रहा है उससे ज्यादा टेस्टी ये खाने में लगेगा और जटपट बनने वाला रेस्पी है दोस्तो इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है और दोस्तो टेस्ट करिए आप भी टेस्ट करिए और दोस्तो जब आप ट्राइ करेंगे तो आपका कैसा बना कॉमेंट में जरूर बताइएगा इतना समय देने के लिए दोस्तो बहुत बहुत धन्यवाद थाइंक्यू एक नए रेस्पी के साथ जल्द मिलेंगे तब तब के लिए बाई बाई अपना ध्यान रखे अपने फैमिली का ध्यान रखे क्या प्यान रखे